Sahi aur galat का फैसला आखिर कौन करता है? मेरी कमीज़ का रंग किसी के लिए सही होगा तो मेरा पहनावा किसी के लिए गलत। किसी के लिए मेरी चमड़ी सांवली होगी तो किसी के लिए मेरा मुंह काला। ये सही और गलत के बीच में क्या है जो ना ही सही है और ना ही गलत? और सही नहीं है तो क्यों नहीं है, और गलत है तो सही क्यों लगता है? ये सही और गलत का फैसला आखिर कौन करता है? kisiko khayalo me basana sahi hai kya अगर बाहों में कोई और हो? और जो बाहों में है वो सही नहीं तो जो ख्यालों में है वो गलत कैसे? अगर आपका दिल किसी को बार बार पुकारे जिसे पुकारना नापाक हो, तो क्या ये गलत होगा कि वो सामने आ जाए तो उसे अनदेखा करना नागवार हो? और वो सामने है तो क्यों है? क्या उसे पल भर के लिए देख लेना भी सही नहीं? और गलत है तो सही क्या है? ये सही और गलत का फैसला आखिर कौन करता है? अगर चोरी करने की सज़ा मिलती है तो दिल दुखाने की सज़ा भी तो मिलनी चाहिए। अगर अदालतों में घर तोड़ने की सुनवाई की जाती है तो घर तबाह करने की सज़ा भी तो मिलनी चाहिए। अगर अपने जेबों को पैसों से भरना गलत है तो किसी एक इंसान को देवता जैसे पूजना सही है क्या? अगर सियासत के नाम पर जंग करवाना सही है तो देश बेचने वालों को गलत कहना गलत क्यों? और अगर धर्म के नाम पर बंटवारा करवाना सही है तो आज़ादी के नाम पर नारे लगाना गलत क्यों? किसी एक इंसान से दिल खोल कर प्यार करना सही है तो जब वो किसी और से करता है तो मुझे सही क्यों नहीं लगता? और वो सही है तो मैं गलत क्यों? ये सही और गलत के बीच में कुछ होता भी है क्या? जब रात की लोकल धीमे कदमों से अंधेरी स्टेशन पर आती है तो सारी औरतें उस पर लपक जाती हैं। एक ही डिब्बा नसीब होता है औरतों को ग्यारह बजे के बाद, उस एक डिब्बे में सारी औरतें चढ़ जाती हैं। मैंने पूछा है कई दफ़े ट्विटर पर ऑफिशियल से, आपको क्या लगता है औरतें ग्यारह बजे के बाद घर से बाहर नहीं निकलती, इसीलिए लाद देते हैं उन्हें बोरियों की तरह एक दूसरे के ऊपर? या आप सोचते हैं कि औरतों को घर से निकलना ही नहीं चाहिए? जवाब के नाम पर आई कुछ रीट्वीट्स, कुछ भारी भरकम मिसोजिनी और एक लंबी सी चुप्पी। उस चुप्पी का शोर आज तक गूंजता है संडे की दोपहर वाली खाली डिब्बे में।
अगर औरत की हिफाजत करना ज़रूरी नहीं तो औरत का आवाज़ उठाना गलत है क्या? अगर निर्भय होकर मरना गलत है तो घुट घुट कर जीना सही होगा क्या? पर फिर रात की लोकल ट्रेन है तो अपने साथ ढेर सारा समय लाती है, तो एक हाथ यहाँ एक टांग वहाँ टिकाकर सपने देखने का वक्त मिल ही जाता है। क्योंकि क्या है ना, सपनों के तो पर होते हैं। आप खुद को चाहे जितना जकड़ ले, सपने तो आज़ाद हैं। होठों पर उसके होठों का सपना देखना गलत है क्या? बीच रात उसके छुअन की वाहिमा करना सही क्यों नहीं? अगर किसी एक इंसान से तमाम उम्र प्यार करना सही है तो अमृता का प्यार साहिर के लिए गलत था। और अगर किसी एक इंसान के आरज़ू में तड़पना गलत है तो इमरोज़ का प्यार अमृता के लिए गलत था क्या? अगर खुदगर्जी प्यार को ख़त्म करती है तो उसे पैदा क्या करता है? अगर ये दुनिया दुनिया वालों के हिसाब से चलती है तो हर रोज़ एक मजनू क्यों मरता है? अगर इश्क इबादत है तो धर्म के नाम पे क्यों बंटता है? और अगर सुकून ही चाहिए तो उससे मिलने को दिल बार बार क्यों करता है? ये sahi aur galat, गलत और सही, इसका फैसला आखिर कौन कर सकता है? Thank you.